श्री शिवाय नमस्तव्याम हरार महादेव ओम नमस्षिवाय मित्रो आयम आपको पूझ गुरुजी पंडित पिर्दिम मिस्राई की कता सुनकर जालू के बहुती अचुक उपाय आपको बताने जा रहे हैं दोस्तो घर की जालू से करें ये एक काम गरीबी हो जाएगी कोसों दूर दोस्तो पूझ गुरुजी पंडित पिर्दिम मिस्राई ने कल की कता में बहुती अचुक और राममाड उपायों के बारे में बताया है साती कुछ नियमों के बारे में बताया है जो जालू से दोस्तो देखे आगे बढ़ने से पहले आप सभी से रुकैस्ट है कि वीडियो को लाइक कर दें शेयर कर दें और नीचे कमेंट बॉक्स में सच्छे मन से हरर महादेव या सिरी शिवायन मुस्तव्यम चरूलते हैं जिससे कि आपकी हर मनुकामना जल्दी से जल्दी पूरी हो देवी माना गया है और ऐसी मानता है कि अगर मालेच्मी किसी पर प्रशन हो गई तो उसका घर धन दौलत और ऐसो आराम से भर देते हैं ऐसे मैं धन की देवी मालेच्मी को पर से करने के लिए कई तरह के उपाय करते हैं सास्त्रों में मा लच्मी को पिर्सन करने के लिए कई तरह के टोटके और उपाय बताए गए हैं जिनको करने से मा लच्मी की किरपा जरूर मिलती है जैसे कि आपको पता है कि मा लच्मी वहीं पर बास करती हैं जहां पर साफ सफाय होत मा लच्मी को जालू बहुत पिरियो होता है ऐसे मैं मा लच्मी को पिर्शन करने के लिए जालू से सम्मंदित कुछ उपाय किये जाएं तो घर हमेशा धन और सुख सम्रिद्धी से भरा रहता है आये जानते हैं धन दौलत और सुख सम्रिद्धी के लिए जालू के कुछ उप का समय ही सुब माना याता है दरसल सूर्यास्त के बाद मालच्मी घरों में वास करती है ऐसे मैं सूर्यास्त के समय जाडू लगाने से मालच्मी नाराज हो जाती है और उस घर से रूट कर चली जाती है इस कारण से भूल कर भी सूर्यास्त के बाद जाडू नहीं लगानी चाह तो उसके फोरान बात कभी भी जालू नहीं लगानी चाहिए इससे कार्यों में तरह तरह की बादाएं आती हैं और कार्य सफल नहीं होते अपने घर को आर्थिक परसानियों से बचाने के लिए मालचमी का सदेव आसिरवत पाने के लिए जालू को घर के ऐसे हिस्से में रखन चाहिए जहां पर किसी की नजर आसानी से ना पड़े इसके अलावा कभी भी जालू को पैर से ना चुएं और तुलसी के पौदे के पास ना रखें इससे मालचमी नाराज होती हैं पुझ्य गुरुजी के अनुसार जालू देवी लचमी की पिरीचीजों में से एक मानी आ उपर पैर लग जाए तो दोनों हाथ जोड़कर माफी मांग लेनी चाहिए जालू को कभी खड़ा करके नहीं रखना चाहिए जब भी घर पर नई जालू लाएं तो इसका प्रियोग सनीवार के दिन करना सोब होता है और इसे घर के पच्छिम दिसा में रखें दोस्तों अ पूझ्य गुरुजी के अनुसार धन की विरद्धी करने के लिए भी जालू के कुछ अचुक तोटके हैं दोस्तों देखिए अगर आप घर में धन की विरद्धी करना चाहते हैं तो आप सुक्रवार की रात में एक लाल कपड़ा लें जो की साब सुत्रा और साबूत कौड़ा ना हो अब उस कपडे को अपने घर की पच्चिम दिसा में जमीन पर बिच बिचा लायें फिर उसके ऊपर अपनी जालू को रख दें जे जालू से आप रोयाना घर में ज़ालू लगाते हैं उसी जालू को आप उस कपड़े पर लिटा कर रखें अब दोस्तों मे आप 11 रुपर रख दें और दोस्तो एक देशी का दीपक जला दें दीपक में लंबी बाली बाती रखनी है जो दीपक आप जलाएंगे वो भी आपको उसी कपड़े के उपर रखना है अब दोस्तो मालचमी का ध्यान करें और माता लचमी का मंत्र को मालचमी नमा इसका जब क फिर जालू को तीन बार अपने माते से लगाएं और जालू को उसी कपड़े पर रख दें और रात बर के लिए इन सारी सामगरी को वहीं रखा हुआ छोड़ दें अगले दिन सुबह उठकर दोस्तो सबसे पहले आप जालू को उठाएं और जालू को परणाम करके आप अपने घर की साफ सफाई करें फिर जो सामगरी आपने लाल कपड़े पर रखी थी उस सामगरी को उसी लाल कपड़े में भान कर आप अपने घर के तेजोरी या गल्ले में रख दें या फिर आप इसे अपने घर के में दरवाई पर अंदर की तरफ भान जखते हैं दोस्तो इस उपाय को करने से घर के सदसे तरक्की करते हैं और घर में धन की विरद्धी होती है। साती घर में मा लचमी का आसिवाद हमेशा सभी सदस्यों पर बना रहता है। तो दोस्तो अगर आपको पूर्जी गुरुजी द्वारा बताए कि यह उपाय अच्छे लगे हों तो इन्हें ज्यादा स्यादा लाइक करें शेयर करें और नीचे कमेंट बॉक्स में सच्छे मन से हरर महादेव या सिरी शिवाईन मुस्तव्य हम जरू लिखते हैं जिससे कि आपकी हर मनुकामना जल्दी से यल्दी पूरी हो जाए